पिछले एक पखवाड़े के दौरान काली मिर्च के दाम में करीब उन्नीस रुपये प्रति किलो की गिरावट आने से स्वदेशी उत्पादक काफी चिंतित और परेशान है। गत एक सप्ताह के अंदर ही इसका भाव ग्यारह रुपये प्रति किलो घट गए। पिछले पाँच सप्ताहों के दौरान काली मिर्च की कीमतों में लगभग चौंतीस रुपये प्रति किलो भारी गिरावट दर्ज की गई। उत्पादकों ने साफ्टा संधि के तहत महज आठ प्रतिशत सीमा शुल्क के साथ श्रीलंका से विशाल मात्रा में सस्ते माल के हो रहे आयात को काली मिर्च के घरेलू बाजार मूल्य में आ रही गिरावट का प्रमुख कारण बताया। कोच्चि के टर्मिनल मार्केट में काली मिर्च का दाम घटकर अनगारबल्ड श्रेणी का छह सौ सत्ताईस रुपये प्रति किलो तथा गारबल्ड रुपये प्रति किलो तथा गारबल्ड श्रेणी का छह सौ सैंतालीस रुपये प्रति किलो रह गया है। व्यापार जानकारों के अनुसार देश के लगभग सभी प्रमुख खपत वाले बाजार श्रीलंका से आयातित काली मिर्च के स्टॉक से भरे हुए हैं। माना जा रहा है कि यह माल मुंबई से उत्तरी, पूर्वी एवं मध्यवर्ती मार्केट में पहुंच रहा है और यहां तक कि दक्षिणी भारत में भी इसकी बिक्री हो रही है, जिसके चलते स्वदेशी काली मिर्च की कीमतों पर भारी दबाव देखा जा रहा है, जिससे सभी प्रमुख उत्पादकों प्रांतों में किसानों को नीचे दाम पर अपना उत्पाद बेचने के लिए विवश होना पड़ रहा है। जिन सहकारी कृषक समितियों ने आगे दाम बढ़ने की उम्मीद से काली मिर्च का स्टॉक जमा किया था, उसे भी अब अपना स्टॉक घटाने का प्रयास करना पड़ रहा है। विश्लेषक के मुताबिक जुलाई, अगस्त एवं सितंबर 2024 की तिमाही के दौरान देश में कुल 12,606 टन काली मिर्च का आयात हुआ, जिसमें से 10,433 टन का आयात अकेले श्रीलंका से किया गया है। भारतीय काली मिर्च एवं मसाला व्यापार संघ के डायरेक्टर के अनुसार श्रीलंका में काली मिर्च का उत्पादन बढ़कर 25,000 टन से ऊपर पहुंच गया है और वहां से अधिशेष स्टॉक को भारत में बेचने का प्रयास हो रहा है। वैसे इस आयातित काली मिर्च की क्वालिटी हल्की बताई जा रही है। Bureau report, Market Times TV.